नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इससे पहले हम पिछली वीडियो में सॉल्व कर चुके हैं H P T G T TET arts जो कंडक्ट करवाया गया था इसका पेपर जून 2023 में, यानी कि 29 जून 2023 को, ठीक है। इसमें कुल मिलाकर आपके पास चार सेक्शन पूछे गए थे जो हमेशा पूछे जाते हैं, जैसे आपका psychology, english grammar, social science और जीके, ठीक है। तो पुरानी वीडियो में हम इससे पहले जो आप वीडियो बना चुका हूँ इसमें Gk Section और सोशल साइंस को सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे साइकोलॉजी और आपका english ग्रामर के टोटल मिला के सात प्रश्न, ठीक है। इसके अलावा आपकी कुछ क्वेरी रहती है, कुछ पूछना है, ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक की बात की है तो इसमें क्या पूछा गया था देख लूँ। क्वेश्चन नंबर एक में पूछा गया था कि as a science of behaviour psychology studies, यानी कि एक विज्ञान के रूप में मनोविज्ञान डैश का अध्ययन करता है। दोस्तों एक साइंस की तरह आपके पास जो मनोविज्ञान है, ठीक है, वो आपका जो अध्ययन करता है तो किसी भी जीव के सचेतन और अचेतन दोनों के व्यवहार का अध्ययन करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर एक का। Next question number second, question number second में पूछा गया था कि in which method the individual observes and analyses his own behaviour, यानी कि किसी विधि में व्यक्ति अपने ही व्यवहार का निरीक्षण करता है और साथ में विश्लेषण भी करता है। तो ऐसी विधि का नाम बताना है जिसमें वह निरीक्षण भी कर सकता है और विश्लेषण भी। तो उस विधि का नाम है अंतर्दर्शन विधि, यानी कि इंट्रोस्पेक्शन विधि। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर दो का। आपके पास जो बता रहा हूँ वो सीरीज ए के क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात की है तो इसमें पूछा गया था कि for पियाजे the child begins to explore various solution of a problem in a very systematic and logical way during, यानी कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चा किसी समस्या के विभिन्न समाधानों को व्यवस्थित तथा तार्किक रूप से तलाशना शुरू कर देता है। तो ऐसी कौन सी अवस्था है? क्वेश्चन नंबर तीन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आपका जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज होती है, यानी कि औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होती है। इस स्टेज में जीन पियाजे के अनुसार बच्चा किसी समस्या के समाधानों को व्यवस्थित तथा एक तार्किक रूप से, लॉजिकली रूप से खोजना शुरू कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, इसमें पूछा गया था कि थॉर्नडाइक के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का गुण नहीं है। According to Thorndike which of the following is not a attribute of intelligence. Question number चार का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्मृति। आपके पास जो मेमोरी है, ठीक है, थॉर्नडाइक के अनुसार ये किसी आपके पास जो एट्रीब्यूट नहीं है किसका, इंटेलिजेंसी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया था कि which of the following concept was not used by Kurt Lewin in his field theory of learning, यानी कि कर्ट लेविन के अनुसार अधिगम संबंधी क्षेत्र सिद्धांत में निम्नलिखित में से किस अवधारणा का उपयोग नहीं किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो आपके पास पुनर्बलन है, रीइंफोर्समेंट है, इसका इसमें प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः, who stated that an individual is intellectual the proportion that he is able to carry on abstract thinking, यानी किसने कहा था कि व्यक्ति जिस अनुपात में अमूर्त चिंतन करता है उसी अनुपात में वह बुद्धिमान कहलाता है। तो प्रसिद्ध विद्वान थे, इस कथन को कहने वाले, उनका नाम था टर्मन। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर छह का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया था कि which of the following statement is not true of a creative individual, यानी निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा कथन है जो कि आपका रचनात्मक व्यक्ति के लिए सही नहीं बताया गया है। क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक रचनात्मक व्यक्ति की रुचियां सीमित होती है। ये आपके पास गलत स्टेटमेंट है, जबकि आपके पास जो एक क्रिएटिव व्यक्ति होता है उसकी रुचि आपके पास जो इंटरेस्ट है सीमित नहीं होता, अनलिमिटेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ, who use the term mental age for the first time, यानी कि मानसिक आयु शब्द का प्रयोग सबसे पहले करने वाले व्यक्ति कौन थे। क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आपके पास जो बिन है, बिनेट, उनके द्वारा मुख्यतः आपके पास प्रयोग किया गया था सबसे पहले मानसिक आयु यानी कि मेंटल एज का प्रयोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ, the occupation like electrician, mechanic, mechanic operate, machine operator require, यानी कि विद्युत कारीगर, यांत्रिक, यंत्र प्रचालक जैसे व्यवसायों के लिए डैश की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन का right answer option number C, यानी कि आपके पास जो मोटर स्किल्स, इसका सही उत्तर है, ठीक है। यानी कि आपके पास जो विद्युत कारीगर है, यांत्रिक है, यंत्र प्रचालक है, इन दावे के लिए मुख्यतः आपके पास किसकी जरूरत चाहिए होती है, कौन से स्किल की, वो उसके लिए आपके पास मोटर स्किल्स, ठीक है। Next question number ten, which of the following statement is not true for a constructivist classroom, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक रचनावादी कक्षा के लिए सही नहीं है। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है according to option, option number B, ठीक है। यानी कि जो शिक्षक है, आपका टीचर है, वो ज्ञान का संचार करता है, ठीक है, ये इसका सही उत्तर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इसमें पूछा गया था कि who said learning is the acquisition of habits, knowledge and attitude, यानी किस व्यक्ति ने कहा था कि अधिगम आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन करता है। इस प्रसिद्ध कथन को कहने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था क्रो एवं क्रो, ठीक है, क्रो एंड क्रो ने कहा था कि जो आपके पास अधिगम है, ठीक है, यानी कि आप जो सीखते हैं वो आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का एक अर्जन माना जाता है, ठीक है, उससे मुख्यतः लिया जाता है, ठीक है। जो आप सीखते हैं मुख्यतः आपका जो ज्ञान ज्ञान है, ठीक है, जो आपकी हैबिट रहती है उससे आप इसको एक्वायर करते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अवधान के विषय में सत्य नहीं है, यानी which of the following statement is not a true about attention. कौन सा इनमें से स्टेटमेंट अटेंशन के बारे में सही नहीं बताया गया है, वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अटेंशन इज स्टेबल, यानी कि आपके पास जो अटेंशन है वो स्थिर होती है, गलत है ये, ठीक है, क्योंकि आपका जो अटेंशन है हमेशा ही क्या रहती है आपके पास, स्थिर नहीं रहती, अस्थिर रहती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, the the correlation between retention and learning is, ठीक है, बताया गया है कि आपका जो सहसंबंध है, कोरिलेशन है बिटवीन किसके बीच में, आपके पास जो अटेंशन है और आपके पास क्या रहता है जो हम सीखते हैं उसके बीच में है, ठीक है, वो कैसा किस तरह का संबंध है, नेगेटिव है, पॉजिटिव है, शून्य है या आपके पास कमजोर है। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर आपके पास बी, यानी एक तरह का आपके पास क्या है, ये सकारात्मक है, ठीक है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाटा चेक कर लेना आपने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चिंतन का अत्यंत सरल रूप क्या है? The simplest form of a thinking is dash. Fourteen का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आपके पास जो कंक्रीट थिंकिंग है, मूर्त चिंतन है, ये मुख्यतः आपके पास एक थिंकिंग का एक बिल्कुल सिंपलेस्ट फॉर्म है, ठीक है। Next question number fifteen, learning Hindi may help a learner learn Punjabi, it is an example of, यानी हिंदी सीखने वाले से अधिगमकर्ता को पंजाबी सीखने में मदद मिल, मिल सकती है, ठीक है। ये किसका उदाहरण है, यानी कि आपके पास जो सीखने वाला व्यक्ति है वो हिंदी, ठीक है, आपके पास जो जब वो हिंदी सीख रहा है तो उसके साथ साथ में पंजाबी को भी सीख सकता है, ठीक है, उसमें मदद मिलती है, हिंदी को सीख कर वह पंजाबी को सीख सकता है, ठीक है। ये किसका महत्वपूर्ण उदाहरण है? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वे उदाहरण है किसका, पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, यानी कि धनात्मक स्थानांतरण का, ठीक है। Next question number sixteen, dash is not a branch, यानी कि dash is a not a branch of applied psychology, यानी कि डैश व्यवहारात्मक मनोविज्ञान की एक शाखा नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आपके पास जो आपके पास अप्लाइड साइकोलॉजी है, इसके मुख्य पार्ट है एजुकेशनल साइकोलॉजी, ठीक है, क्लिनिक साइकोलॉजी और आपके पास एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी इसके पार्ट है, ठीक है। इसका पार्ट कौन सा नहीं है, वो सैन्य मनोविज्ञान इसका पार्ट नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, समायोजन योजन किससे संबंधित है, यानी आपके पास जो एडजस्टमेंट है वो किससे संबंधित माना जाता है। 17 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सोशल डेवलपमेंट से संबंधित है आपके पास एडजस्टमेंट, ठीक है। Question number 18, a person potential, a person's potential ability in an activity of specialized kind of known as dash, यानी कि किसी विशेष प्रकार की गतिविधि में व्यक्ति की संभावित क्षमता को मुख्यतः किस नाम से जाना जाता है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, इसको मुख्यतः जाना जाता है अभिक्षमता यानी कि एप्टीट्यूड के नाम से, ठीक है। Next question number 19, who used puzzle box in his experiments of developing a theory of learning. अधिगम के सिद्धांत को विकसित करने के लिए किसने अपने प्रयोगों में पहले पेटी का प्रयोग किया था। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ई एल थॉर्नडाइक, ठीक है। ई एल थॉर्नडाइक संबंधित माने जाती है आपके पास किससे, एक्सपेरिमेंट्स ऑफ डेवलपमेंट का थ्योरी ऑफ लर्निंग, ठीक है, यानी कि जो आपके पास जो पजल बॉक्स है उससे संबंधित है थॉर्नडाइक। क्वेश्चन नंबर 20 पूछा गया था कि individual becomes more clear in oral expression as well as on in written expression during, यानी एक व्यक्ति मौखिक अभिव्यक्ति के साथ साथ लिखित अभिव्यक्ति में अधिक स्पष्ट हो जाता है, ठीक है। ऐसी कौन सी स्टेज है जिसमें कि एक मौखिक व्यक्ति है जो लिखित अभिव्यक्ति, ठीक है, पहले तो मौखिक रूप से सीखता है, ऐसी कौन सी व-, आपकी स्टेज रहती है जिसमें वे बोलने के साथ साथ आपके पास जो लिखना भी सीख जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 का right answer option number B, यानी कि आपके पास जो पूर्व बाल्यावस्था है, अर्ली चाइल्डहुड स्टेज है इसमें, ठीक है, इसका सही उत्तर है। Next question number 21, Bhatia's battery of performance test of intelligence are consist of, यानी भाटिया बैटरी क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण में क्या शामिल होता है। 21 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 5 उप परीक्षण, यानी कि 5 जो आपके 5 सब टेस्ट इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। भाटिया बैटरी क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण में मुख्यतः 5 सब टेस्ट आपके शामिल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, स्मृति में जो भी संचित किया जाता है उसकी पुनर्प्राप्ति को क्या कहा जाता है, यानी कि आपके पास जो माइंड है, ठीक है, उसमें जो कुछ भी आप स्टोर करते हो उसको पुनः प्राप्त करने के लिए आप क्या करोगे, ठीक है। The retrieval of what has been stored in memory is called. 22 का right answer option number A, यानी कि रिकॉल, ठीक है। किस चीज़ को आप प्रत्यास्मरण करने हो, याद कर रहे हो, ठीक है, उसे कहते हैं रिकॉल, ठीक है। मान लो आपने किसी चीज़ को याद कर, आपने मान लो किसी चीज़ की स्टडी किया, मान लो आपने साइकोलॉजी का स्टडी किया, अब पेपर देने जाते हो, ठीक है, अब पेपर के टाइम आप थोड़ा सा भूल रहे हो और बाद में रिकॉल करने की कोशिश कर रहे हो, यानी कि प्रत्यास्मरण करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, जो आपने अपने मेंटल में आपने स्टोर किया था उसको कहते हैं प्रत्यास्मरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, Which of the following has an important role in an individual development, यानी कि व्यक्ति के विकास में निम्नलिखित में से किसकी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। 23 का राइट आंसर है option number A, sorry C, यानी कि किसका, आपके पास जो वंशानुक्रम और वातावरण दोनों का, यानी कि किसी व्यक्ति का जो विकास है, डेवलपमेंट है, मुख्यतः निर्भर करता है किस पे, हेरिडिटी, यानी कि उसके माता पिता पर भी थोड़ा सा निर्भर करता है, ठीक है, और साथ में आपका जो एनवायरनमेंट किस तरह का है, ठीक है, आपके चारों ओर का माहौल किस तरह का है उस पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, इसमें पूछा गया था कि a teacher can enhance motivation among the students in his class through, यानी एक शिक्षक अपनी कक्षा में छात्रों के बीच प्रेरणा को बढ़ा सकता है किसके माध्यम से। 24 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डी, ठीक है, यानी कि उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर है, ठीक है, इन सभी के द्वारा, यानी कि एक टीचर अपनी कक्षा में जो आप छात्र हैं उनको आपके पास एनकरेज कर सकता है किसकी सहायता से, या तो उनको प्रशंसा और पुरस्कार दिए जाए, ठीक है, या आप प्रयोग कर सकते हैं शिक्षण विधियों का उपयुक्त, ठीक है, कोई भी शिक्षण विधि हो सकती है, ठीक है, या कक्षा में जो आपके पास अनुकूलित वातावरण है उसके द्वारा ही मुख्यतः आपके पास एनकरेज कर सकते हो किसको, किसी स्टूडेंट्स को, ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, ऐसा कौन सा व्यक्ति था जिसने कहा था कि psychology is the science of human behaviour, यानी कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार का एक विज्ञान माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मैकडूगल ने कहा था कि जो आपके पास मनोविज्ञान है, ठीक है, साइकोलॉजी है, वो आपके पास स्टडी करता है किसका, ह्यूमन बिहेवियर का, मानव के व्यवहार का अध्ययन करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से क्या अब्राहम मास्लो के द्वारा प्रस्तुत सब वास्तविकरण सिद्धांत में आवश्यकताओं की पदानुक्रमिक संरचना के निचले भाग में आता है, यानी which of the following is at the bottom of hierarchical structures needs presented by Abraham Maslow in his self actualization theory. 26 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि साइकोलॉजिकल नीड्स इसका सही उत्तर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, dash is a mental structure that helps us to understand and interpret new information. Dash मानसिक संरचना है जो हमें जानकारी को समझने तथा व्याख्या करने में मदद करता है। तो आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है जो किसी व्यक्ति के समझने और व्याख्या करने में मदद करता है, उसको मुख्यतः नाम दिया जाता है स्कीमा। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, तो साथ में आपको बता दूं कि जो भी साइकोलॉजी एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, मान लो सॉरी जो आपकी साइकोलॉजी एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं और साथ में आपके पास जो टेट में जो साइकोलॉजी पूछा जाता है उसके लिए आप क्या करें कि सबसे पहले जो आपका सिलेबस रहता है बीएड में साइकोलॉजी का, उसको ढंग से पढ़ ले। उसके बाद एक बुक मिलती है, ठीक है, बाजार में आपके पास आकाश की, ठीक है, उसको भी ध्यान से पढ़ लें, ठीक है।
इससे आपका लगभग आपके पास साइकोलॉजी में मैक्सिमम 20 प्लस मार्क्स आपके आ जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 में पूछा गया था कि दंड एक डैश है। 28 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, आपके पास जो पनिशमेंट वो क्या है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नॉट अ रीइंफोर्स, ठीक है, यह कोई प्रबल नहीं है। थोड़ा सा डाउट है, चेक कर लेना इस क्वेश्चन को। Next question number 29, the structure of intelligent model develop by Guilford provides, यानी कि गिलफोर्ड के द्वारा विकसित बुद्धि संरचना प्रतिमान प्रदान करता है कितने तत्व। 29 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बुद्धि के 150 तत्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, लास्ट प्रश्न 30, ठीक है, लास्ट प्रश्न है साइकोलॉजी का। स्पीयरमैन के अनुसार प्रत्येक भौतिक, सॉरी, स्पीयरमैन के अनुसार प्रत्येक बौद्धिक गतिविधियों में क्या शामिल होता है। According to Spearman each intellectual activity involves, आपके पास जो प्रत्येक इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी होती है उसमें क्या शामिल होता है। <coughs> इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि fourth G factor and S factor, यानी कि जी फैक्टर आपके पास जीनियर और स्पीयर आपके पास दोनों फैक्टर्स में शामिल होते हैं, किसमें, बौद्धिक गतिविधियों में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, अब हम बात करेंगे english ग्रामर की, ठीक है। english ग्रामर के दो तीस प्रश्न पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर 31 से लेकर 33 तक मुख्यतः आपके पास तीन प्रश्न पूछे गए थे। देखो इसमें आपके पास क्या करना था कि 31, 32, 33 में अपने पास वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछे गए थे, ठीक है। देख लो पहला क्या पूछा गया था कि are remedy for all diseases, ठीक है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए पेन क्या, यानी कि ऐसी कौन सी आपके पास, आपके पास जो एक दवा रहती है जो सब चीज़ों की आपकी बीमारी को हल करता है, उसे कहते हैं औषधि एक तरह का, ठीक है, पेन किया, ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है। Next question number 32, one who looks at the right side of the things, 32 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑप्टिमिस्ट, ठीक है। ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है, one who looks at the dark side of the things, उसे कहा जाता है पेसिमिस्ट, ठीक। Next question number 33, a man who has too much enthusiasm for his one religion and hates other religions. Question number 33 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फैनेटिक, ठीक है। एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही ज़्यादा अपने धर्म को मानता है और ठीक है हेट करता है अन्य धर्मों का, उसे क्या कहते हैं, फैनेटिक। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, 34 और 35 दो प्रश्नों में आपके पास क्या करना था कि जो सेंटेंस दिया गया है आपने बताना कि कौन चार ऑप्शन में कौन सा सेंटेंस सही है, ठीक है। 34 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि बाकी को इस तरह से लिख, लिखा जाता है the Bible is a sacred book, ये आपके पास जो बाइबल है आपके एक पवित्र पुस्तक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35, 35 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि he has settled in USA. वे कहाँ पर सेटल्ड है? यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, 36, 37 में आपके पास क्या करना है कि आपने चार ऑप्शन में बताना है कि कौन सी आपके पास करेक्ट फॉर्म्स ऑफ द वर्ब है, कौन सी वर्ब आपके पास करेक्ट है, ठीक है। 36 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लाइट लिट लिट, इस तरह से लिखा जाता है। 37 की बात की है, 37 में आपके पास correct forms of the verb है आपके पास। 37 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर आपके पास ए, ठीक है। 37 का राइट ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि वॉज वर वीन, इसका सही उत्तर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, 38, 39 दो क्वेश्चन थे आपके पास, इसमें पूछा गया, इसमें पूछा गया था आपके पास कि आपके पास जो, ठीक है, जो आपके पास इसमें वाक्य दिया गया इसको कंप्लीट करना था, ठीक है, सेंटेंस को कंप्लीट करना था। In spite of his failure dash, 38 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि he keeps his moral high, इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, this is the book dash, 39 का राइट आंसर है option number C, which stole yesterday, यहाँ पे बुक है जो आपके पास पिछले कर चोरी हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, 41 और 40 दो प्रश्न थे, इसमें पूछा गया था कि आपके पास बताना था स्पेल्ट आपके पास क्या रहता है, रॉन्ग, ठीक है, सॉरी इसमें पूछा गया था आपके पास जो सही आपके पास स्पेलिंग कौन सी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 40 का right answer option number B, ठीक है, मिसचीवियस को इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 41, 41 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इस तरह से लिखा जाता है इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, 42, 43, 44, यानी कि तीन प्रश्न जिसमें आपने बताने थे विपरीत शब्द, यानी कि एंटोनियम्स, ठीक है। 42 में पूछा गया था कि आपके पास जो कैलिवेट है, कैलिवेट का एंटोनियम क्या है, विपरीत शब्द क्या है। 42 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि married. Next question number 43, zenith, zenith का ऑपोजिट वर्ड है आपका nadir. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 का राइट आंसर है option number A. Next question number 45, 45 से लेकर 47 तक आपने जानते हैं सिनोनिम, यानी कि आपके पास पर्यायवाची शब्द, ठीक है। कैलियस का जो पर्यायवाची शब्द है वह है हार्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 का राइट आंसर यानी कि आपके पास पर्यायवाची शब्द है सिनोनिम में आपके पास ऑप्शन नंबर बी, यानी कि skilful. Next question number bold का क्वेश्चन नंबर आपके पास बोल्ड था, बोल्ड का सिनोनिम बताना था, बोल्ड का सिनोनिम है आपका इम्पडेंट, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर है 47 का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, 48 और 49 में आपने क्या करना था कि आपके पास जो वर्ब आपने इसमें बताना था कि कौन सी करेक्ट वर्ब है, ठीक है, इसमें आप प्रयोग कर सकते हो। I dash english for 5 years, 48 का राइट आंसर है option number C, I have been studying english for 5 years. Dash question number 49 इसमें पूछा गया था कि I dash him for a long time, 49 का राइट आंसर है option number C, I have known him for a long time. Next question number 50, 50 से लेकर 52 तक आपने क्या करना था कि आपके पास जो आपके पास मॉडल दिए गए हैं उनको आपने ऐड करना था करेक्ट रूप से, ठीक है, सूटेबल करेक्ट का आपने बताना था मॉडल, ठीक है। 50 में पूछा गया था कि I sorry dash I have the honour to invite you on the dais, 50 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मे, मे आई हैव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, 51 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि the college will remain closed on 15 November on account of Guru Purab, Guru Purab, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, 52 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी we ought to help our neighbours in need. Next question number 53, 53 और 53 में आपने बताना था कि आपके पास आर्टिकल कौन से करेक्ट है, ठीक है, कौन से आर्टिकल इसमें सूटेबल है, आर्टिकल और प्रेपोजिशन। तो Kashmir is dash Switzerland of India, 53 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी Kashmir is the Switzerland of India. Next question number 54, selfishness is natural dash man, 54 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि selfishness is natural of man. Next question number 55, 55, 56 दो प्रश्नों में आपने क्या करना था, ठीक है, कि अल्टरनेट बताने थे आप किसके, ठीक है। 55 का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दैट। 56 का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दैट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57, आपने बताना है कि ये लाइन किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। क्या लाइन थी? God made the country and man made the town. 57 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कूपर के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, a things of beauty was written by, एक अ थिंग ऑफ ब्यूटी को मुख्यतः किसके द्वारा लिखा गया था? इस पुस्तक मुख्यतः लिखा गया था आपके पास किसके द्वारा? ऑप्शन नंबर 58 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सॉरी बी इसका सही उत्तर है, यानी कि जॉन कीट्स है, ठीक है, जॉन कीट्स के द्वारा इसको लिखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, 59 और 60 लास्ट प्रश्न है अब, ठीक है। दो प्रश्न थे इसमें पूछा गया था आपके पास वॉइस क्या करना था, आपके पास जो प्रश्न है वो एक्टिव वॉइस में, जो आपके पास ऑप्शन है वो पैसिव वॉइस में, आपने करेक्ट पैसिव वॉइस बतानी है, ठीक है। देख लो एक्टिव वॉइस किस तरह, किस तरह से पूछा गया था 59 का। Why did your brother write such a letter, आपका ब्रदर किस तरह से लिखता है एक लेटर को। 59 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इसका जो आपके पास करेक्ट पैसिव वॉइस इस तरह से बना था, why was such a letter written by your brother. Next question number 60, 60 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो ये तो दोस्तों आपके पास कुल मिला के 60 प्रश्न, ठीक है। इसके अलावा आपकी कुछ क्वेरी रहती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और साथ में कुछ क्वेश्चन गलत है तो आप बता दें, ठीक है, क्योंकि आपके पास ये टेंटेटिव आपके पास आंसर की है, ठीक है। या कुछ आपके पास मुझे लगता है कि आंसर गलत है तो मैं इस वीडियो के आपके पास जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन अप करके डाल दूंगा, ठीक है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है, ताकि आने वाले आपके पास जो भी कुछ टेट, टेट के रिजल्ट रहते हैं या कुछ पेपर रहते हैं आप तक मैं पहुंचा सकूं, ठीक है। धन्यवाद।